राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र।
भाजपा नेता मनोज तिवारी और शहजाद पूनावाला ने भाजपा मुख्यालय नई दिल्ली में संवाददाता सम्मेलन को संबोधित किया। इस दौरान भाजपा नेता मनोज तिवारी ने सीएम हाउस के नवीनीकरण में हुए भ्रष्टाचार को लेकर आप पर निशाना साधा। मनोज तिवारी ने कहा कि हम इस मामले में सीबीआई जांच की मांग लगातार कर रहे हैं। अब जब सीबीआई जांच करेगी तभी सारी सच्चाई सामने आएगी। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि इसकी जांच इसलिए भी जरूरी है क्योंकि सीएम भवन निर्माण के टेंडर जारी करने में नियमों का उल्लंघन किया गया है।
दोस्तों, दिल्ली स्तब्ध है और दिल्ली ही नहीं, मुझे लगता है कि सरकारों में और राजनीति में रुचि लेने वाला देश का हर तबका स्तब्ध है। दिल्ली में हुए इस भ्रष्टाचार के कांड पर भारतीय राजनीति के इतिहास में मैं एक बहुत महत्वपूर्ण बात की तरफ सबको ले जाना चाहता हूं कि भारतीय राजनीति के इतिहास में ऐसी कोई राजनीतिक पार्टी जो अपने अस्तित्व में आने के सबसे कम समय में लूट और भ्रष्टाचार का कीर्तिमान स्थापित कर दिया हो, तो उसमें एकमात्र राजनीतिक पार्टी बन गई है आम आदमी पार्टी। ऐसा कभी नहीं हुआ है। आम आदमी के खजाने को लूटने के लिए आम आदमी का ही प्रयोग किया है। मुझे लगता है कि जहां तक दिल्ली के राजमहल के भ्रष्टाचार का मामला है, मैं नहीं, दिल्ली के लगभग हर लोग इसमें ये मान रहे हैं कि इसमें टॉयलेट और पर्दे ही करोड़ों के हैं, बाकी तो क्या है पता करने पे जब सीबीआई इसकी इंक्वायरी करेगी, कर रही है, शुरू किया तो पता चलेगा। हमें इस मामले में सीबीआई की जांच की मांग हम लगातार कर रहे थे, क्योंकि जब सीबीआई जांच करेगी तभी उन सारी चीजों का पता चलेगा कि रात में क्यों किसी अधिकारी के कमरे को खोल करके वहां से फाइल चुराने की कोशिश हुई, साक्ष्य को नष्ट करने के प्रयास हुए। ऐसी स्थिति में हम उम्मीद करते हैं कि इस जांच से जनता के सामने राजमहल की सच्चाई आएगी। और राजमहल घोटाले की जांच इसलिए भी जरूरी है, वो सभी लोगों से मैं बताना चाहता हूं, क्योंकि सीएम बंगला निर्माण के लिए टेंडर जारी करने के नियमों का जो उल्लंघन किया गया वो किसके इशारे पे किया गया, ये जानना बहुत महत्वपूर्ण है। जांच से यह भी पता चलेगा कि किसके निर्देश पर पीडब्ल्यूडी अधिकारियों ने ऐसे भवन निर्माण के लिए छोटे छोटे टेंडर जारी किए, किसके इशारे पे। यह भी पता चलेगा फर्निशिंग सामग्री के अलावे भवन निर्माण सामग्री के साथ साथ फर्श के पत्थर, लकड़ी के काम की दर और गुणवत्ता को किसने मंजूरी दी, ये सारी बातें पता चलेंगी।
मित्रों, ये पूरा का पूरा प्रकरण केवल एक घर के रेनोवेशन का नहीं है, बल्कि मानसिकता के रेनोवेशन का है। जिन लोगों ने राजनीति में ये कस्में वादे लेकर आने का काम किया था कि हम छोटे घर में रहेंगे, हम वीवीआईपी सिक्योरिटी नहीं लेंगे, हम छोटी गाड़ी से चलेंगे, हमें तो केवल 2 रूम का घर चाहिए और क्या चाहिए, पैर पसारने की जगह चाहिए। जब दिल्ली की जनता ऑक्सीजन के लिए, दिल्ली की जनता वेंटिलेटर के लिए, दिल्ली की जनता की रसोइयां बंद थी, जब दिल्ली के लोग त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहे थे कोविड के काल में, हमारे घर में पर्दे लगते हैं, 200, 300, 400 रुपए के पर्दे लगते हैं, 500 रुपए का मैक्सिमम, 1000 रुपए का बहुत बड़ा हो गया तो। यहां पर 8-8 लाख का एक पर्दा, 8 लाख रुपीस का पर्दा। हमारे घर में टॉयलेट भी होता है, 200-300 रुपए की टॉयलेट की सीट आती है। यहां पर 4 लाख रुपए की एक टॉयलेट की सीट, 4 लाख रुपए का कमोड। कल्पना कीजिए, 60 लाख रुपए खर्च किए गए रसोइयां बनाने में, और एक नहीं अनेक रसोइयां बन रही थी। 4-5 सदस्य हैं उनके घर में, 15 टॉयलेट बने। सारे रूल नियमों को बाईपास किया गया कि हर खर्च को 10 करोड़ के नीचे रखा गया, 9 करोड़ 99 लाख 999 रुपए रखा गया, ताकि 10 करोड़ पार होते ही जो प्रक्रिया आती उसमें वो प्रक्रिया से बचा जा सके। आज इसीलिए ये दिल्ली की जनता की जीत है, क्योंकि दिल्ली की जनता लगातार दिल्ली प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में मांग कर रही थी कि किस प्रकार से इस पूरे मामले में सीबीआई की जांच हो। शीश महल घोटाले पर भी जिस प्रकार से एक के बाद एक सारे तथ्य सामने आ रहे हैं, तो आज अरविंद केजरीवाल जी को बताना चाहिए कि फाइलें छिपाने की, फाइलें हटाने की नहीं, अब रिपोर्ट कार्ड दिखाने की बारी है। और आज दिल्ली की जनता सब एक स्वर में इसका स्वागत कर रहे हैं कि इसमें सीबीआई की जांच की शुरुआत हुई है। उनके भ्रष्टाचार के महल में जिसने भी लूट खसोट की है उनको जवाबदेही देनी पड़ेगी।
राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र।